नमस्ते, सत श्री अकाल। Welcome back to Kapil Institute's YouTube channel. हर एक वीडियो की तरह अगेन ये वीडियो भी बहुत ही खास रहने वाली है। इस वीडियो का बहुत टाइम से इंतज़ार चल रहा है। ये वीडियो एक ऐसी वीडियो है जो लगता तो है बहुत आसान है, इस टॉपिक के ऊपर वीडियो है, लगता तो है बहुत आसान है, बट बिलीव मी आसान इतना नहीं है। One of the most complicated topics जो है english grammar के, उनमें से एक टॉपिक है। वेल, पढ़ ही लिया होगा, बात कर रहा हूँ मैं articles की। हम articles के बारे में डिस्कस करेंगे और आज मैं जो क्वेश्चंस लेकर आया हूँ वो क्वेश्चंस लेकर आया हूँ जो प्रीवियस ईयर्स एग्जाम में आ चुके हैं। एस बी आई पी ओ में, I B P S P O, clerk, इनमें आ चुके हैं, पंजाब के एग्जाम में, हरियाणा के एग्जाम में, SSC के एग्जाम में, हर एक तरह के एग्जाम में आ चुके हैं। तो इन क्वेश्चंस को हम करेंगे और करेंगे ही नहीं, अंडरस्टैंड करेंगे, समझेंगे, आंसर देखेंगे क्या है और एक रीजन के साथ करेंगे। रट्टा नहीं मारना, आंसर क्या है और क्यों है। जब तक एक रीजन क्लियर नहीं होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, आगे नहीं बढ़ेंगे। ऑलराइट, तो टॉपिक articles बेहतरीन टॉपिक और बिलीव मी जो आप हो आफ्टर the session वो नहीं रहेंगे, कुछ चेंज आएगा, डेफिनेटली बहुत पॉजिटिव चेंज आएगा, अंडरस्टैंडिंग आपकी बहुत अच्छे लेवल तक जाएगी। उम्मीद यही है जो english के प्रति जो डर है, जो फियर है, that must be booted out, that must be kicked out. उसको किक करना है ना, बाहर <laughs> फेंक देना है डर को। स्टार्ट करते हैं without much ado. So try करते हैं जितना हो सके rules को एंड कॉन्सेप्ट्स को अच्छी तरह समझे जाए। अगर मैं कहूँ सारे कॉन्सेप्ट्स हो जाएंगे, पॉसिबल नहीं है भाई। दो क्लास में, दो घंटे में, तीन घंटे में, चार घंटे में articles के सारे कॉन्सेप्ट हो ही नहीं सकते। टॉपिक ही एंडलेस है, अगर टॉपिक ही एंडलेस है, इसका एंड ही नहीं है। कोशिश की जा सकती है ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स कवर हों, इसलिए वही क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं, उन्हीं के बेस कॉन्सेप्ट्स को हम करेंगे अभी। सो लेट्स बिगिन, स्टार्ट करते हैं। मुझे पेन चाहिए हो। वेल now first sentence देखिए, the loss of jobs is regarded by some as an article दिया, as an necessary, as an necessary evil in the fight against inflation. बहुत ही आसान क्वेश्चन है, एग्जाम में आया था, क्लरिकल के एग्जाम में आया था। एंड ऑफ कोर्स आंसर जो है, जो गलती है वो कहाँ पर है, बी में। an नेसेसरी नहीं आएगा, अ नेसेसरी आएगा। राइट, काफी आसान क्वेश्चन था। नाउ यहाँ से एक प्रश्न ये निकलता है, हम आर्टिकल अ एंड an लगाते कब है? वेल, पहली बात ये है, दोनों ही आर्टिकल हम लगाते हैं अगर हमारा जो नाउन है, इसके आगे जो दिया हुआ नाउन है वो सिंगुलर, एक वचन, काउंटेबल नाउन हो, काउंटेबल नाउन हो, तभी हम आर्टिकल अ या an लगाएंगे। अ कब लगाएंगे? अगर जो दिया हुआ नाउन है उसका जो साउंड है वो कॉन्सोनेंट हो, राइट। और an कब लगाएँगे? अगर उसका जो दिया हुआ नाउन है उसका जो साउंड है वो वाउल्स हो। अभी वाउल्स क्या होते हैं? वाउल्स साउंड्स होते हैं, वाउल्स कोई लेटर्स नहीं होते हैं। और english में साउंड्स कौन से हैं? वो ए ई आई ओ उ ए। इसको ऊ बोलना है, यू नहीं बोलना है। This is not you, this is ऊ, ऊ ए। हिंदी में इसको बोल देते हैं उ अ ए ई, पंजाबी में बोल देते हैं उ अ ए। तो साउंड्स हैं, वाउल साउंड्स हैं, लेटर्स नहीं हैं, इसलिए साउंड अगर इनमें से कोई साउंड आती है तभी हम इसको an लगाएँगे। मैं रिपीट कर रहा हूँ, english के ये जो लेटर्स नहीं है, जो लगता है आपको, ये साउंड्स हैं, राइट। साउंड को रिप्रेजेंट किया जा रहा है using some letter A E I O उ, उ ए, राइट। तो यहाँ पर साउंड क्या आ रही है? न, न की साउंड आ रही है तो न है, ये न है तो ये वाउल नहीं है, तो इसलिए हम an नहीं लगाएँगे, हम अ लगाएँगे। ऑलराइट, तो इसमें हमारा ये पॉइंट था। और अभी हम पहुँचते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन इजी है काफी। Next question is, it is a quarter to ten, it is quarter to ten, मतलब क्वार्टर पास्ट टेन बोलते हैं, क्वार्टर टू टेन मीन्स अभी टेन जो क्वार्टर टू टेन है, अभी टेन का क्वार्टर क्या हो गया? अभी जो टेन मतलब टाइम की बात हो रही है। अभी जो एक टाइम होता है उसके चार हिस्से होते हैं, वन ऐसे इस तरह से, तो इसका एक क्वार्टर की बात हो रही है। अभी अ का मतलब क्या होता है? अभी अ या an का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है वन होता है, इसका मतलब एनी भी होता है, इसका मतलब सम भी होता है, इसका मतलब ऑल भी होता है, राइट। अ या an के कई मीनिंग है, सिर्फ वन ही नहीं होता, लेकिन और इसका मतलब of course one of many भी होता है, वन ऑफ मैनी भी बहुत है, उनमें से एक की बात हो रही है। सो अ क्वार्टर मतलब कितने क्वार्टर हैं? वन टू थ्री फोर, तो चार क्वार्टर्स हैं, चारों में से एक क्वार्टर की बात हो रही है, तो एक मतलब सिंगुलर की बात हो रही है, तो अ हम लगाएँगे, बिल्कुल ठीक है। अ क्वार्टर टू टेन है, सो एक क्वार्टर की बात हो रही है, चार में से एक की बात हो रही है, one of, one of many की बात हो रही है, तो ऑफकोर्स हम यहाँ पर आर्टिकल अ लगाएँगे। इस सेंटेंस में कोई गड़बड़ी नहीं है, नो एरर हम इसमें लिखेंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पहुँचते हैं, Geeta. Geeta doesn't usually wear jewellery. Jewellery हमारा अनकाउंटेबल नाउन है, but yesterday she wore ring. अभी रिंग क्या है मेरा? रिंग मेरा काउंटेबल नाउन है, और काउंटेबल नाउन कभी भी सिंगुलर नहीं आएगा। ये चीज my एक्सक्यूज मी, माइंड में रखिए, अभी काउंटेबल नाउन है अगर, वो कभी भी सिंगुलर नहीं आएगा। काउंटेबल नाउन से पहले अगर वो सिंगुलर है तो आर्टिकल अ या an हम लगाएंगे। अभी रिंग मेरा क्या है, काउंटेबल नाउन। अभी प्रश्न ये आता है, अभी पता कैसे चलेगा अभी ये प्लूरल इसकी है या नहीं है। देखो कोई भी नाउन, कोई भी शब्द आपको दिया हो काउंटेबल नाउन का, उसमें साथ प्लूरल लगा के देखो। अभी रिंग का प्लूरल क्या होता है, रिंग्स, तो मतलब इसकी प्लूरल फॉर्म है। तो अगर इसकी प्लूरल फॉर्म है तो ये सिंगुलर फॉर्म अकेली कभी भी नहीं आएगी, इससे पहले आर्टिकल मुझे अ या an लिखना पड़ेगा। I hope यहां तक समझ आया हमें। अभी जैसे कि एक एग्जांपल लेता हूं, मैं कहता हूं we want book, we want book. अभी मुझे पता है भी बुक का प्लूरल फॉर्म बुक्स होता है, तो इसका जो सिंगुलर फॉर्म आ ही नहीं सकता अकेला, इससे पहले मुझे आर्टिकल चाहिए ही चाहिए। तो मैं इसका सही सेंटेंस क्या बनेगा, we want a book, we want a book, ये ठीक सेंटेंस हमारा बनेगा। ऑलराइट, तो अभी हम वापस क्वेश्चन पे पहुंचते हैं। हम क्वेश्चन हमें जो दिया हुआ है, सो रिंग वॉर रिंग नहीं आएगा, वॉर अ रिंग आएगा। तो गलती इसमें जो है वो सी में थी, इसकी ये गलती थी। एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। सारे के सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आए हुए हैं, चाहे आपका banking एग्जाम है, SSC एग्जाम है, स्टेट लेवल एग्जाम है, क्वेश्चन तो इसी तरह के ही आते हैं आपको। अभी क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, the police asked us. अभी the police क्या होता है, पुलिस हमेशा अपने आप में प्लूरल काउंट, प्लूरल नाउन होता है, राइट। पुलिस क्या है, पुलिस हो गया, पॉलिट्री हो गया, गवर्नमेंट हो गया, ये सारे अपने आप में क्या होते हैं, पीपल हो गया, ये प्लूरल काउंटेबल नाउन है। The police asked us about our movements on a night of crime. कौन सी नाइट, कौन सी नाइट की बात हो रही है यहाँ पर, क्राइम वाली नाइट की। तो यहाँ पर क्राइम वाली नाइट को स्पेसिफाई किया हुआ है, तो नाइट को स्पेसिफाई किया हुआ है तो यहाँ पर मैं अ नहीं लिखूंगा, on the night of crime, on the night of crime जो है हम उसके बारे में डिस्कस हो रहा है, हम ये यहाँ पर the लिखेंगे। अभी यहाँ पर एक जनरल मैं एक क्वेश्चन पूछता हूँ, हम आर्टिकल अ या an लगाते हैं या the लगा रहे हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, इंडेफिनिट आर्टिकल बोल देते हैं हम इसको, अ या an, an को हम बोल देते हैं इंडेफिनिट आर्टिकल, लेकिन the को हम क्या बोलते हैं, डेफिनेट आर्टिकल। अब थोड़ा समझने की बात है, ये होते क्या है, इंडेफिनिट आर्टिकल क्या होते हैं, अ या an बोलते हैं, लेकिन ये क्यों होते हैं। देखिए इंडेफिनिट होता है जो खास नहीं है, डेफिनेट क्या होता है जो खास है, पक्का है। इन क्या होता है, not, definite क्या होगा, खास नहीं है। जो खास नहीं है, इंडेफिनिट articles हम उन नाउन्स के बारे में लगाते हैं जिनके बारे में लिसनर को, सुनने वाले को या पढ़ने वाले को नहीं पता किस नाउन की बात हो रही है। मैं बोलता हूं I have a friend, I have a friend, मैंने बोला I have a friend, ठीक है, अभी मुझे तो पता है ना मैं किस फ्रेंड की बात कर रहा हूँ। स्पीकर के लिए तो सब कुछ खास है। स्पीकर को अभी मैंने बोला भी I have a friend, अभी मुझे तो पता है मैं कौन से फ्रेंड की बात कर रहा हूँ, लेकिन पॉइंट ये है अभी क्या आपको पता है कौन से फ्रेंड की बात हो रही है? नहीं, तो इसीलिए मैंने आर्टिकल अ लगाना पड़ा। अगर सुनने वाले को या पढ़ने वाले को भी पता है किस नाउन की बात हो रही है तो वो खास होता है, तब हम द लगाएंगे। यहां पर भी नाइट, कौन सी नाइट की बात हो रही है? क्राइम वाली नाइट की बात हो रही है, इसलिए the night of, हम क्या लिखेंगे यहां पर? The night of crime. मैं वापस लेकिन यहां पर आता हूं, तो द हम कब लगाते हैं? डेफिनेट आर्टिकल, जब सुनने वाले को या पढ़ने वाले को भी पता भी किस नाउन की बात हो रही है। फॉर एग्जाम्पल हम बोलते हैं द सन। अभी द सन क्यों बोलते हैं, राइट? The moon क्यों बोलते हैं? क्योंकि सभी को पता है ना सन कौन है, मून कौन है, चांद क्या है, सूरज क्या है, सभी को पता है। सुनने वाले को पता है भी कौन सी सूर्य की बात हो रही है। सो इसलिए हम द लगाते हैं इनके साथ। तो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग समझो भी, आर्टिकल अ या an हम लगाते हैं उन नाउन के साथ, उन काउंटेबल नाउन्स के के साथ जिनके बारे में सुनने वालों को या पढ़ने वाले को नहीं पता कौन सा नाउन है, किसकी बात हो रही है। लेकिन अगर सुनने वाले को, लिसनर्स को या रीडर्स को पता है भी किस नाउन की बात हो रही है, पता है अगर उनको, तो वो खास हो गया उसके लिए, तब फिर हम द लगाएंगे, राइट। तो यहां तक हमारा ये पॉइंट हो गया नंबर थ्री एंड फोर। आगे पहुंचते हैं हम। In science the credit goes to a man who, who मेरा क्या हो गया? रिलेटिव प्रोनाउन हो गया। जनरली अगर हमें रिलेटिव प्रोनाउन लिखा हो तो रिलेटिव प्रोनाउन क्या होता है? जो रिलेट कर रहा है और स्पेसिफाई करने के लिए होता है, तो वो जनरली उसके साथ हम द ही लगाएंगे। So in science the credit goes to a man who convinces the world, not to the man to whom the idea first occurs. भी क्रेडिट साइंस में उसको जाता है जो पूरे दुनिया को कन्विंस करता है, ना कि उस इंसान को जिसके माइंड में पहले आया। तो देखिए यहाँ पर मुझे रिलेटिव प्रोनाउन दिया हो तो मैन के आगे स्पेसिफाई किया हुआ, तो मैं क्या लिखूंगा? To the man. So in science the credit goes to the man. कौन सा मैन? Who convinces the world. तो यहाँ पर स्पेसिफाई किया हुआ मैन को, राइट। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? The man. In general अगर हम आम बात करें तो मैन के साथ हम कोई आर्टिकल नहीं लगाते। जैसे हम बोलते हैं मैन is mortal, मनुष्य नाशवान है, हम कभी भी the man, a man नहीं लिखेंगे। हम बोलते हैं man is mortal, man woman के साथ हम कोई भी आर्टिकल नहीं लगाएंगे। कब लगाएंगे? जब इसको स्पेसिफाई किया हो, जैसे कि द लिख दिया, यहाँ पर स्पेसिफाई किया हुआ है, और लिख सकते हैं there is a man, there is a man, एक इंसान है। तो यहाँ पर एक इंसान की बात हो रही है, कौन सा ये, चलो वो बात नहीं है, वो मैटर नहीं करता। तो यहाँ पर हमने अ लगाया, यहाँ पर कोई आर्टिकल नहीं लगाया। जब इन जनरल सभी लोगों की बात कर रही है, सभी मानव जाति की बात कर रहे हैं, तो मैन के साथ कोई आर्टिकल नहीं लगाएंगे, वुमेन के साथ कोई आर्टिकल नहीं लगाएंगे। हाँ, लेकिन जब एक बंदे की बात हो रही है तो there is a man, specify अगर हो रहा है तो फिर वहां पर क्या लगाएंगे हम? The man. Alright, सो, समझ आया होगा पूरे भी मैन के साथ कोई आर्टिकल लगता है, अ कब लगता है, द कब लगता है और कोई भी आर्टिकल कब नहीं लगता है। नेक्स्ट देखिए, it is only after the match is over that people realise how exciting it is. बात हो रही है जनरल, प्रेजेंट में दिया हुआ है मुझे सारा सेंटेंस, तो कोई एक पर्टिकुलर मैच की बात नहीं हो रही है, जनरल बात हो रही है। भी जनरली जब मैच खत्म हो जाता है तभी लोगों को एहसास होता है भी मैच कितना अच्छा है। तो जनरल सेंटेंस है तो जनरल बात हो रही है, कोई स्पेसिफिक मैच की बात नहीं हो रही है, तो मैं द नहीं लगाऊंगा, यहाँ पर अ लगाऊंगा। It is only after a match is over, जब भी कोई, कोई भी मैच, यहाँ पर अ का मतलब क्या होता है, एनी, यहाँ पर अ का मतलब क्या है, वन नहीं, एनी भी है। जब भी कोई भी मैच जब खत्म होता है उसके बाद ही लोगों को पता चलता है भी कितना एक्साइटिंग मैच है। तो जनरल सेंस की बात हो रही है, हमने अ लिखा। द लगाते तो लिखा होता अगर स्पेसिफाई होता, या पास्ट के बाद भी यस्टरडे जो मैच खेला गया था, द मैच प्लेड यस्टरडे, तो उस तरह सेंस में हम द लगाते। तो यहाँ पर जनरल सेंटेंस है, जनरल मैचेस के बारे में हो रही है बात, तो यहाँ पर हम आर्टिकल अ ही लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए number seven, of the two, very important. देखो ये english का बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है, of the two. Of the two एक एक्सप्रेशन ऐसा है भी जब हम इंसानों के लिए विच लगा देते हैं, प्रोनाउन का कॉन्सेप्ट है। सेकंड पॉइंट ये भी ऑफ द टू अगर लगा होगा इसके साथ कंपैरेटिव डिग्री लगता है, कंपैरेटिव हम डिग्री लगाते हैं और कंपैरेटिव डिग्री से पहले द भी लगता है। जनरली कंपैरेटिव डिग्री से पहले द नहीं लगता। मैं एडजेक्टिव की बात कर रहा हूँ, कंपैरेटिव डिग्री फॉर एग्जांपल मैंने बोला Ram is better than Rohit, ठीक है, मैंने अभी ये बोला तो यहाँ पर कंपैरिजन हो रहा है ना राम एंड रोहित का। मैंने क्या लिखा है, कंपैरेटिव डिग्री बेटर लिखा है, लेकिन इसके आगे मैंने कोई आर्टिकल ही लिखा, a an the नहीं लिखा, और लगता भी नहीं है। कंपैरेटिव डिग्री के आगे आर्टिकल नहीं लगाएंगे, लेकिन कब लगाते हैं, अगर हमें एक्सप्रेशन दिया हो ऑफ द टू। एग्जाम्पल एक मैं, एक तो दिया हुआ, एक मैं देता हूं और मैं बोलता हूं भी Bathinda and, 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 uh, Patiala are two big cities, दोनों ही बड़े शहर हैं, but Patiala is the bigger of the two. तो यहां पर बात हो रही है ऑफ द टू लगा, मैंने कंपैरेटिव डिग्री लिखना पड़ा मुझे और उसके पहले द लिखा। सो कंपैरेटिव डिग्री के साथ हम द लगाएंगे।
तो ये रीज़न है। वेल, एक तो ये रीज़न है, एक दूसरा रीज़न होता है एडवर्ब वाला, जब हम एडवर्ब की तरह यूज़ करते हैं इसको तब वो पहुंचेंगे जब हम एडवर्ब करेंगे। इतना डिटेल में मैं अभी फिलहाल नहीं जाऊंगा इस क्लास में, मैं फोकस कर रहा हूँ आर्टिकल में, तो आर्टिकल में वापस आ रहा हूँ। सो ऑफ the two अगर मुझे लगा होगा सेंटेंस में कंपैरेटिव डिग्री लगेगा और उससे पहले द लगाऊंगा, तो गलती कहाँ पर है? The better. So of the two sister she is the better, ये लिखूंगा मैं गलती। सो ऑफ the two बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन english का, इसके बेस आर्टिकल का कॉन्सेप्ट भी है, एडजेक्टिव का कॉन्सेप्ट भी है, एडवर्ब का कॉन्सेप्ट भी है। सो मार्क कर लीजिए ऑफ the two को। ऑफ the two बहुत इंपॉर्टेंट है, एक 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 टॉपिक नहीं, तीन चार टॉपिक जो है कनेक्टेड है इस, इस कॉन्सेप्ट के साथ। तो वापस पहुंचते हैं हम। नेक्स्ट देखिए अपना टॉप अगला जो क्वेश्चन नंबर हम एट पे आए हैं फिलहाल। थोड़ा सा फास्ट करें हम, जल्दी जल्दी जल्दी, अब तू भाग मिल्खा। <laughs> All right, now it is unfortunate enough to lose few friends we make during our school days. से बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण है, अनफॉर्चुनेट होता है भी अगर जो कुछ फ्रेंड्स हम बनाते हैं अपने स्कूल डेज में उनको खो देना। अभी वेल, यहाँ पर पॉइंट आ गया, फ्यू फ्रेंड्स पे गलती है। फ्यू क्या होता है? Few means none, nobody. A few क्या हो गया? सम। एंड the few क्या होता है? ऑफ कोर्स होता सम है, और ऑफ कोर्स यहाँ पर क्या होता है? स्पेसिफाई होता है, स्पेसिफाई करते हैं हम। फ्यू जो है नन है, नेगेटिव है हमेशा, ये हमेशा नेगेटिव है। ये कुछ पॉजिटिव सेंस में होता है, राइट, कुछ तो है इसमें, और ये भी पॉजिटिव ही रहता है अपना, राइट, ये भी अपना पॉजिटिव सेंस में ही आएगा। और फ्यू और फ्यू हम यूज करते हैं जब हम बात कर रहे हैं नंबर्स की, काउंटेबल, प्लूरल काउंटेबल नाउन की। और इसका जो काउंटर पार्ट है वो क्या है? Little, little a little the little, लेकिन वो क्या है, वो हम यूज करते हैं क्वांटिटी के लिए। यहाँ पर फ्रेंड्स की बात हो रही है तो ऑफकोर्स फ्यू यूज करेंगे, लेकिन यहाँ पर अकेला फ्यू लिख दिया तो मतलब इसका मतलब हो गया it is unfortunate, ये बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण है भी हम खो देते हैं कोई भी फ्रेंड्स जो हम नहीं बनाते। अरे कुछ फ्रेंड्स जो हम बनाते हैं ना, सम, यहाँ पर सेंस आनी चाहिए सम, तो इसके लिए मुझे क्या लिखना है यहाँ पर अ फ्यू, अकेला फ्यू नहीं लिखूंगा मैं, यहाँ पर लिखूंगा अ फ्यू। तो ये गलती थी, अकेला फ्यू मतलब क्या होता है, कोई भी फ्रेंड नहीं। अगर कोई बंदा बोलता है I have few friends, I have few friends means मेरा कोई फ्रेंड है ही नहीं है, इसका मतलब ये होता है। ऑलराइट, तो यहाँ पर गलती पता चल गई हमें, few a few the few अगर सेंस लगाएंगे तो किस तरह लगाएंगे, और यहाँ पर ऑफकोर्स हमें लिखना पड़ेगा अ फ्यू, और क्या रीजन है वो आपको पता चल गया है। मैं नेक्स्ट अभी पहुंचता हूं अपना क्वेश्चन नंबर नाइन पे। Now there were a number of intelligent gentlemen at the party, but it was Mr. Subramaniam an eminent scientist who remained a center of attraction. Now what is center? Center एक पर्टिकुलर जो पॉइंट है, केंद्र बिंदु रहा। अभी सेंटर हो, मिडल हो, अभी देखिए जो वर्ड्स होते हैं ना, सेंटर है, मिडल है, राइट, टॉप है, बॉटम है, अभी इनके साथ ये तो एक ही होते हैं ना। अभी सेंटर तो एक ही सेंटर होगा, मिडल भी एक रहेगा, टॉप भी एक ही होगा, बॉटम भी एक रहेगा। इन सभी के साथ हम डेफिनेट आर्टिकल the लगाएंगे। अभी सभी को पता है अभी सेंटर सेंटर वाला ही पॉइंट होता है और कोई पॉइंट नहीं है। टॉप टॉप एक ही रहेगा, बॉटम बिल्कुल नीचे वो एक ही होता है बॉटम। तो ये चीज़ें सभी को पता ही होता है, सुनने वाले को भी पता होगा भी अगर कोई चीज़ टॉप में है या सेंटर में तो इसका मतलब क्या है। तो इसीलिए इसके साथ हम आर्टिकल अ नहीं लगाएंगे, हम डेफिनेट आर्टिकल the लगाएंगे। तो इस क्वेश्चन में ये वाली गलती थी। तो साथ साथ आप प्लीज़ नोट करते रहिए, बाकी नहीं तो फिर दोबारा फिर वीडियो देखने <laughs> पड़ेगी, दोबारा देखने फिर आपको नोट करना होगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। I have been informed that Mister Sharma the director and the chairman will visit Patna the following month. भी आने वाले अगले महीने में मिस्टर शर्मा जो है, जो the director and the chairman है, वो पटना विजिट करेंगे। तो यहाँ पर मिस्टेक क्या है? यहाँ पर मिस्टेक है आर्टिकल की, over use of article, superfluous use of article. The हम ये नहीं लगाएंगे। देखिए अगर मैं कहूँ Ram is a teacher, a singer and a player, ये सेंटेंस मेरा गलत हो गया because बात एक की हो रही है। तो अगर हम एक की बात कर रहे हैं तो हम एक ही आर्टिकल लगाएंगे और जब पहला जो नाम लिखेंगे उसी के आगे लिखेंगे। तो यहाँ पर ना तो हम यहाँ पर सिंगर से पहले और लगाएंगे, ना ही हम प्लेयर के आगे लिखेंगे। तो हम सिंपली लिखेंगे Ram is a teacher comma singer and player, हम ये लिखेंगे यहाँ। ऑलराइट, अभी इसी कॉन्सेप्ट के बेस क्वेश्चंस कई आते हैं। अभी मैं एक यहाँ पर एक सेंटेंस आपके साथ डिस्कस करता हूँ। अभी सेंटेंस है the chairman, ये सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट का क्वेश्चन हो जाएगा। The chairman and director, director are coming, ठीक है। अब ये सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट का कॉन्सेप्ट है, लेकिन कहीं ना कहीं इसके जो तार जुड़े हैं, इसका जो कनेक्शन जुड़ा है वो आर्टिकल के साथ डायरेक्टली जुड़ा हुआ है। अभी बात क्या हो रही है, चेयरमैन आ रहा है, डायरेक्टर आ रहा है, लेकिन ये चेयरमैन और डायरेक्टर एक ही इंसान है जिसकी बात हो रही है। कैसे पता चला? Because एक ही आर्टिकल लगा हुआ है। तो एक ही आर्टिकल लगा हुआ है तो that means एक ही बंदा है जो चेयरमैन भी है और वो डायरेक्टर भी है। तो हम यहाँ पर प्लूरल जो है आर नहीं लगाएंगे, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, इज लिखेंगे हम। So the chairman and director is coming. So article मैंने जैसे बोला भी बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही full of learning, full of information. ये एक ऐसा टॉपिक है, मतलब you really feel empowered, you you really feel enlightened भैया there is something I have learn out of this topic. So make sure, ensure कीजिए एक एक पॉइंट को अच्छी तरह समझो, राइट।
तो ये क्वेश्चन हमें समझ आया, दो articles नहीं लगेंगे, एक की बात, एक इंसान की बात हो रही है, मिस्टर शर्मा की बात हो रही है, तो एक ही आर्टिकल लिखेंगे the director. Chairman के आगे द हम नहीं लिखेंगे। और इसके बेस और क्या क्वेश्चन बन सकता है ये भी हमने डिस्कस किया। नाउ नेक्स्ट देखिए number 11, he is the best, superlative degree, wow, he is the best worker of the factory but unfortunately least paid. <clears throat> सबसे अच्छा वर्कर है लेकिन सबसे कम सैलरी मिलती है। अभी लीस्ट क्या है, अभी लीस्ट मेरा सुपरलेटिव डिग्री हो गया यहाँ पर, और जितने भी सुपरलेटिव डिग्री हैं उनके साथ हम द लिखते हैं। यहाँ पर क्या आएगा, the least paid, सबसे कम जो है उसको पे की जाती है। तो आंसर इसका क्या है, आंसर सी वाला है, सी में गलती थी। एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन सारे के सारे एग्जाम वाले क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट देखते हैं नंबर 12 पे, he has come out with an unique, अभी य की साउंड आ रही है, पता चल गया है एन मैं लगाता हूं अगर वाउल्स हो, और वाउल्स क्या है, वाउल्स मेरे साउंड्स हैं, और वो साउंड्स कौन सी हैं, A E I O U A. People will laugh at you when you say U A, but लेकिन है सो है, जो है सत्य तो सत्य है, सत्य है तो सत्य है। So this is not you, this is ऊ, ऊ ए, राइट। माइंड में रखिए। अभी मैंने लिखा अ या an अम्ब्रेला, ठीक है, तो साउंड क्या आ रही है इसकी, अ की साउंड आ रही है ना, तो अ मेरा वाउल हो गया, एन लिख दिया। अभी नेक्स्ट है अ या an यूनिवर्सिटी, अभी है तो दोनों ही यू से स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन इसकी साउंड क्या आ रही है, य, तो इसके लिए एन नहीं लगेगा, इसके लिए अ लगेगा, अ यूनिवर्सिटी। इसमें क्या लगाएंगे, अ यूनिवर्सिटी। वेल, एक मैं क्लास रखूंगा अभी आने वाले दिनों में, एक इस इंपॉर्टेंट क्लास रखूंगा जिसपे मैं सिर्फ क्वेश्चंस नहीं लेकर आऊंगा, मैं पूरा ट्राई करूंगा मैं जितने भी मैक्सिमम जो कॉन्सेप्ट हैं सिर्फ उन्हीं को डिस्कस किया जाए, राइट। मैं वापस फिर आता हूं क्वेश्चन पे, तो यहाँ पर जो हमारा मिस्टेक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन मिस्टेक है, यूनिक एंड यूनिक नहीं आएगा, अ यूनिक आएगा। नेक्स्ट पॉइंट है number 13, when the house was set on the fire, all the people, the people कौन से जो हाउस में थे इसलिए द लिखा है, all the people started shouting at the top, top है तो द लगेगा, at the top of their voices. Well, बहुत अच्छा सेंटेंस है। अभी जब घर में आग लगी तो सारे लोग अपने बहुत ज़्यादा चिल्लाने लगे हेल्प के लिए। इसमें जो मिस्टेक है बड़ा इंटरेस्टिंग मिस्टेक है, on fire and on the fire. Fire अपने आप में क्या होता है, अनकाउंटेबल होता है। फायर क्या है, अनकाउंटेबल नाउन। और यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग, यहाँ पर एक छोटा सा ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है भी अगर तो हम बात कर रहे हैं उस आग की जो हमारे कंट्रोल में नहीं है, जो लग गई है, घर में आग लग गई है यार, कुछ कंट्रोल में नहीं है, जानबूझकर तो कोई नहीं लगाएगा, नहीं।
सो, जो आग लग गई है कंट्रोल में नहीं है, उसके लिए ऑन फायर है। क्या लगाएँगे? ऑन फायर। तो यहाँ पर मैं ऑन फायर लिखूँगा, the fire नहीं लिखूँगा। लेकिन क्या कभी भी the fire नहीं लगता? लगता है, दो रीजन है। पहला एक रीजन तो हो गया स्पेसिफाई कर देंगे, वो तो खैर किसी भी नाउन को स्पेसिफाई करेंगे तो द लगेगा। लेकिन the fire हम कब लगाते हैं? एक और फायर the fire होती है जब हम एक कंट्रोल्ड फायर की बात करें, जब हम खुद वो जलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप चाय बना रहे हैं, कॉफ़ी बना रहे हो, राइट, कुछ कुक कर रहे हो कुछ किचन में, तो आप फिर आग पे रखते हो वो चीज़, तो वो जो फायर है ना उसके लिए आप the fire लिखते हो। जैसे मैं बोलता हूँ I make a cup of coffee on the fire. So when I say on the fire, that means एक कंट्रोल्ड फायर की बात हो रही है, तो जिसमें आप वो चीज़ें बना रहे हो। तो the fire होता है, लेकिन वो कौन से फायर हो गया जो कंट्रोल्ड है, जिसमें ऑफकोर्स आप उसको कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो, वो फायर है तो the fire लिखेंगे। लेकिन यहाँ पर सेंटेंस में ये जो फायर है वो कंट्रोल जानबूझकर लगाई हुई फायर नहीं है, ये तो ऑफकोर्स अनकंट्रोल है, इसलिए हम क्या लिखेंगे? ओनली ऑन फायर लिखेंगे, the fire नहीं लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए नंबर हम पहुँचे हैं नंबर 14 में, और बिलीव मी बहुत अच्छा सेंटेंस है। अभी अभी हमने जो डिस्कस किया फ्यू वाला, और फ्यू का काउंटर पार्ट क्या होते हैं? लिटिल वाले, राइट। अभी क्या है इसमें? Little knowledge of medicine that he possessed, भी जो थोड़ी सी नॉलेज जो उसके पास थी, proved to be a blessing for him when he was in great pain. जो थोड़ी सी नॉलेज जो उसके पास थी वो काफ़ी फायदेमंद साबित हो गई उसके लिए जो वो बहुत दर्द में था। सो लिटिल नॉलेज तो हो गया, नो नॉलेज, तो यहाँ पर अ लिटिल नॉलेज चाहिए भी, जो थोड़ी सी नॉलेज उसके पास थी तो वो काफ़ी फायदेमंद साबित हो गई उसके लिए जब वो काफ़ी दर्द में था। तो यहाँ पर हम लिखेंगे अ लिटिल नॉलेज, तो गलती जो है वो अ ए में है। लिटिल अकेले का मतलब क्या होता है? नथिंग, भी कोई नॉलेज नहीं, कुछ भी नहीं। अ लिटिल हो गया सम, अ लिटिल अपना क्या हो गया? सम, राइट। The little क्या हो गया? सम है और स्पेसिफाई करते हैं, सम है और स्पेसिफाई खास उसको बनाया गया है। तो बहुत सारे सेंटेंसेस हैं जैसे हमने फ्यू वाला किया वैसे ही, लेकिन ये वाला जो एक्सप्रेशन हम यूज करते हैं अनकाउंटेबल नाउन के साथ, अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ जो है हम ये यूज करते हैं। ऑलराइट, तो काफ़ी अच्छा सेंटेंस था ये। नंबर 15 देखिए, it was by a mistake that he injured her hand. Now ये फ्रेज है, बाय अ मिस्टेक नहीं होगा, बाय मिस्टेक होगा। It was by mistake, गलती से। अभी कुछ ऐसे एक्सप्रेशन है english के जिसमें आर्टिकल नहीं लगाता और वो फ्रेजेस हैं, जैसे कि टू लूज हार्ट, अभी टू लूज अ हार्ट नहीं आएगा, टू लूज हार्ट होगा। To be true to your, to be true to word, right, to lend ear, सुनना, बहुत सारे ऐसे एक्सप्रेशन हैं जिसमें हम सिंगुलर uh, लगा रहे हैं वो चीज़ें, वर्ड है, सॉरी वर्क नहीं, वर्ड सिंगुलर लगा रहे हैं लेकिन कोई आर्टिकल इसमें नहीं लगाएँगे। ये सारी फ्रेजेज हैं, ये कुछ ऐसी फ्रेजेज हैं जिनके साथ हम आर्टिकल नहीं लगाएँगे, चाहे वो वहाँ पर सिंगुलर ही काउंटेबल नाउन है। ये फ्रेजेस बनी हुई जिनका ऑफकोर्स मीनिंग वो नहीं है जो वर्ड है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर to be true to word, अब ये नहीं है अभी वर्ड का ट्रू मतलब होता है अपना वादा निभाना या अपने वादा का पक्का होना, टू कीप योर प्रॉमिस ये होता है। टू लूज हार्ट, दिल लूज नहीं, वो दिल नहीं हारा मतलब क्या है, अपने आशा में निराशा में है, वो डिजेक्टेड फील कर रहा है, सैड फील कर रहा है। तो ऐसे कुछ फ्रेजेज हैं english की। तो यहाँ <clears throat> वहाँ पर हम जो है चाहे वो नाउन काउंटेबल हमें लग रहा है वो, और हम उनके साथ कोई भी आर्टिकल वो यूज़ नहीं करते हैं। नंबर सिक्सटीन में आगे जाइए, आ जाइए। These orders of the manage, these orders of the manager may put the lives of 2000 workers in danger. In a danger नहीं लगेगा, अगेन इन डेंजर होता है, अनकाउंटेबल नाउन है डेंजर, तो कोई भी आर्टिकल हम यूज यहाँ पर नहीं करेंगे, हम लिखेंगे इन डेंजर। तो ये सेंटेंस भी क्लियर होना चाहिए, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। अनकाउंटेबल नाउन है उसके साथ तो आर्टिकल लगाएँगे नहीं। I inspired him to take the heart, again again to take heart होता है, टू टेक हार्ट होता है, जो फ्रेज है वो होता है टू टेक हार्ट, हौसला बना के रखना। तो यहाँ पर टू टेक the heart नहीं आएगा, द नहीं लगेगा, ओनली टू टेक हार्ट लगेगा। टू टेक हार्ट, हौसला रखना, तो ये लगाएँगे हम। Next, the most happy marriage would be a union of a deaf man and a blind woman. Well, ये जो सेंटेंस जब ये एग्जाम में आया था ये क्वेश्चन, तो जिन स्टूडेंट्स ने ये क्वेश्चन अटेम्प्ट किया तो उनको नंबर मिले थे। क्यों? इस क्वेश्चन में दो दो गलतियाँ हैं। इस क्वेश्चन में दो गलती, पहली गलती तो ये है, अभी मोस्ट क्या है मेरा सुपरलेटिव बनाया, अभी हैप्पी का खुद का सुपरलेटिव क्या होता है, हैप्पीएस्ट, तो मुझे मोस्ट लिखने की जरूरत नहीं थी, तो मुझे क्या लिखना चाहिए था, सही सेंटेंस बनता the happiest, the happiest marriage would be the union, और यहाँ पर स्पेसिफाई किया हुआ है यूनियन, कौन सी union, union of a deaf man and a blind woman. तो यहाँ पर इसको स्पेसिफाई किया हुआ, इसलिए यूनियन के आगे द लगना था। आर्टिकल की गलती ये थी और एक एडजेक्टिव की गलती जो है वो स्टार्टिंग में की हुई थी, राइट। और जैसे देखो मैं ये नहीं लिखूँगा ना मोर ब्रेव, वैसे आर्टिकल की एडजेक्टिव की बात कर रहा हूँ मैं, मोर ब्रेव नहीं लिखूँगा, मुझे पता है ना ब्रेव का कंपैरेटिव डिग्री ब्रेवर होता है, तो मैं ये लिखूँगा। तो वैसे ही यहाँ पर ये गलती थी, द मोस्ट हैप्पी नहीं आएगा, द हैप्पीएस्ट आएगा। और यूनियन कौन सी यूनियन स्पेसिफाई किया, यूनियन किस चीज को उसको स्पेसिफाई किया हुआ है, एक <laughs> जो इसको सुनाई नहीं मिले, एक डेफ हस्बैंड है एंड ब्लाइंड जो है वो वाइफ या ब्लाइंड वुमेन है, तो उसके बारे में यूनियन को स्पेसिफाई किया हो, तो यहाँ पर मैं क्या लगाऊँगा, the union. तो इस सेंटेंस में दो गलतियाँ थी। नंबर 19 पे पहुँचते हैं हम। John suggested to the children of his village that they should Well, यहाँ पर ना एक मिस्टेक और की हुई है। जनरली सजेस्ट के साथ हम टू नहीं लगाते, सजेस्ट के साथ दैट ही लगता है। खैर, लेकिन ऑफकोर्स कुछ केसेस में लगाता है, जैसे कि यहाँ पर लगाया हुआ है। John suggested to the children of his village that they should, suggested लगा हुआ है, सजेस्ट के साथ हम शुड लगाते हैं। They should go to the school regularly and do their homework sincerely. Now यहाँ पर देखिए कुछ ऐसी जगह होती हैं जैसे कि स्कूल हो गया, कॉलेज हो गया, school, college, temple, church, temple, church, bed, hospital, <clears throat> right, hospital, jail, prison, etcetera. तो ये कुछ ऐसी जगह होते हैं जो किसी खास पर्पस के लिए बनी है। स्कूल का क्या पर्पस है? बच्चे पढ़ने जाते हैं, राइट। टेंपल में क्या पर्पस है? ऑफ कोर्स वहाँ पर हम पूजा पाठ करते हैं। चर्च का भी यही पर्पस है। तो अगर हम इन जगहों पर उन्हीं पर्पस के लिए जा रहे हैं जिस पर्पस के लिए जगह ये बनी है, तब हम इनके आगे कोई भी आर्टिकल यूज नहीं करेंगे। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन में है भी जॉन ने सजेस्ट किया है बच्चों को, अपने विलेज के बच्चों को, कि उनको जाना चाहिए स्कूल में रेगुलरली और अपना होमवर्क वो करना चाहिए। होमवर्क ऑफकोर्स स्कूल में मिलेगा, तो स्कूल जाना चाहिए। एक वो बिल्डिंग की बात हो रही है जहाँ पर बच्चों को पढ़ाया जाता है और बच्चे पढ़ने जाने चाहिए वहाँ पर, तो वो बिल्डिंग, वो स्कूल जाना चाहिए जिस पर्पस के लिए वो बना है। तो मतलब क्या हो गया, हम आर्टिकल यहाँ पर नहीं लिखेंगे, हम ओनली क्या लिखेंगे, should go to school, should go to school. तो कोई आर्टिकल इसके साथ नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे पहुँचते हैं हम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, some people say that her husband is in the jail and so she lives alone. अभी क्योंकि उसका हस्बैंड जेल में कैद है इसलिए उसको अकेला ही रहना पड़ रहा है। नाउ अभी जेल है तो प्रिजनर्स के लिए, तो वहाँ पर वो रह रहा है, तो यहाँ पर भी आपको जेल के आगे जो है आर्टिकल the नहीं आएगा। वो जो बंदा उसका हस्बैंड गया है उस बिल्डिंग में जिस पर्पस के लिए वो है, मतलब कैद करके रखा हुआ है उसके हस्बैंड को, तो यहाँ पर भी कोई आर्टिकल नहीं आएगा। तो ये कॉन्सेप्ट भी जो आर्टिकल का जो है बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है। हॉस्पिटल आ गया। अभी एक मैं एग्जांपल इसके मैं जरूर देना चाहूँगा, अक्सर वो एग्जाम में आ जाता है ये कॉन्सेप्ट। जैसे सेंटेंस है Rohit is not well, Rohit ठीक नहीं है, so he is going to hospital, इसलिए रोहित हॉस्पिटल जा रहा है। अभी हॉस्पिटल किसके लिए होता है? जो लोग ठीक नहीं होते उनके लिए हॉस्पिटल बना है, तो कोई आर्टिकल नहीं लगाया। लेकिन अगला सेंटेंस देखिए, मैं कह रहा हूँ Rohit is, is going to a hospital, is going to a hospital, Rohit एक हॉस्पिटल जा रहा है टू मीट his friend. अभी फ्रेंड को मिलने के लिए तो फ्रेंड्स को मिलने के लिए तो हॉस्पिटल नहीं बने हुए, राइट, इसीलिए, लेकिन वो हॉस्पिटल जा रहा है अपने फ्रेंड को मिलने के लिए, उस पर्पस के लिए नहीं जा रहा है जिस पर्पस के लिए वो बिल्डिंग है, इसलिए हमें यहाँ पर आर्टिकल लिखना पड़ा अ। द हम लिख देते हैं अगर जिसको वो बोल रहा है, राइट, उसको पता भी कौन से हॉस्पिटल, अगर यहाँ पर हॉस्पिटल का कोई स्पेसिफाइड नाम दिया हो, राइट, तब हम इसमें द लिख सकते हैं। यहाँ तक हमें समझ आ गया होगा। राइट। मैं 20 क्वेश्चंस हम कर चुके हैं, मुझे लगता है हमें यहाँ तक रुकना चाहिए। क्वेश्चन तो खैर अभी और भी हैं, लेकिन वो हम उसको कवर करेंगे अपने नेक्स्ट पार्ट पे। तो ये हमारा पार्ट 1 था, अभी हम articles के पार्ट 2 पे पहुंचेंगे जब इसके जो रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं उनको हम कंप्लीट करेंगे, और मैं कुछ और कॉन्सेप्ट्स भी जो हैं articles के लेकर आएँगे, आपके साथ डिस्कस करूँगा, सो that हम ज़्यादा से ज़्यादा learn करें, सीखें और बहुत आगे बढ़ें। जो भी हमारे ड्रीम्स हैं, जो भी हमारे एम्स हैं, उनको हम अचीव करें ज़िंदगी में। तो इसी उम्मीद के साथ भी आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, बहुत कुछ नया सीखा होगा। इसको रिवाइज़ कीजिए, अंडरस्टैंड कीजिए। कोई चीज़ आपको एक्स्ट्रा मतलब हेल्प चाहिए किसी भी तरह की english को लेकर, ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। हमारा Kapil Institute का हमेशा से यही मकसद रहा है, जितना हो सके हेल्प करें, so that students realise their potential and achieve their goals. So that आप जो लोग हैं, आप में ऑफकोर्स बहुत दम है यार, बहुत कुछ कर सकते हो, तो कीजिए, एफर्ट लगाइए, मेहनत कीजिए। जो प्रॉब्लम आ रही है जरूर बताइए, we are always with you, हमेशा आपके साथ हैं। With lots of wishes, thanks a lot and keep smiling. और जल्दी मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट वीडियो के साथ। एक चीज़ मैं भूल गया, एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किए तो एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, डेली करंट अफेयर्स आते हैं उसमें और बहुत सारे फ्री के टेस्ट भी हैं, वो भी प्रैक्टिस कीजिए। जल्दी मिलते हैं आपके नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye, keep smiling, thank you.